सकते जिले के माल खरोधा ब्लॉग के किरकार गाउं में आयोजित क्रिकेट प्रतियोगिता के समापन कारिक्रम में चंद्रपूर विधायक रामकुमार यादो शामिल हुए और क्रिकेट खिलते हुए खिलाडियों का उत्सहावरधन किया क्रिकेट प्रतियोगिता में अमराडिह गाउं के क्रिकेट टीम ने प्रतमस्थान और अंडे गाउं के क्रिकेट टीम ने दोसरा स्थान प्राप्त किया जिन्हें पुरस्कृत क्या गया है यहां 24 टीमों ने भाग लिया था इस मौके पर जन प्रतिजी और ग्रामर बड़ी संख्या में मौजूद थे दुरान चंदरपूर विधायक रामकुमार यादो ने कहा कि किसी भी खेल को खेल की भावना से खेलना चाहिए ऐसे चोटे चोटे आयोजनों से खेल प्रतिभाग्यों की प्रतिक्षा पैच प्रतिभा निखर कर सामने आती है उन्होंने आगे कहा कि 36 गड़ में जिस प्रकार के खेलों की जो विधा है जिसमें क्रिकेट कबर्डी, खोको, बॉलिबॉल, बांटी और भौरा जैसे खेलों को 36 गड़ के मुकी मंत्री भुपेश बखिल आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है देश में 36 गड़ पहला राज्य है जहां 36 गड़ की खेलों को आगे बढ़ाया जा रहा है और यह 36 गड़ सरकार का बेहतर प्रियास है बस मोरै संधेश से की खेल खेलते रहो और एक कहने वाला कहें है कि ध्येलों को बबनोगे नवाब और नहीं पड़ोंoubt про लिखो था नवाब खेलों क Beijrang के बातरे से लेकिन आज कि डेट में आज पढ़ने लिखने वाला बीजिन नवाब बनी और खेलने कुदने वाला भी नवाब बनी चूकि 36 गड़ में जिस प्रकार के जो खेल के जो बिधा है चाहे किरकेट हो कबड़ी हो खोखो हो अपन बाली बाल हो बाटी भावरा हो यह तमाम प्रकार के फुगड़ी हो यह सब खेल लमाने मुख्यमंदर जी 36 गड़ी ओलोंप सरकार के नाम रोशन भी करणा खेल के माध्यम से अफंधि में जनम भी नाम रोशन कर तो अपढ़ लिख करके खेल कुद करके अपन देश प्रदेश के नाम रोशन कर आए और हशते रहे और बढ़िया से मुश्कुराते हुए पंपन जिन्दगी लग खेल प्रमीमन भी ज कि आप अपने अपने मंजील प्राप्ता कर रहा हो चतिगर सरकार खेल के दुनिया बहुत आगे बढ़ा थे जैसे आभी देखे हुई या पूरा भारत में पहला ये प्रदेश है जो अपने आप में एक चतिजगड़ी ओलोंपिक बनाए ये अन्य प्रदेश में नहीं है मु और चतिगर के मुकाबला भारत में कोई नहीं कर सके यहां अबर चतिगर के बेटी बेटन बता दिश्ट